हेलो प्रेंट्स वेल्कम बैक टु माई चैनल स्टाइलो रूप्स आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसी होम रेब्डी आपको बताने वाली हूँ जिसका यूज करके आप भी अपने सफेद बालों को काला कर सकते हैं सफेद बालों को जड़ से काला बनाने के लिए आपको एक हेल्दी लाइफ स्टाइल तो जीनी ही है साथ ही साथ आपको कुछ घरेलू नुस्कों का भी इस्तेमाल करना है आज कल 25 ए 30 की एज वाले लोगों कि आप लोगों ने देखा होगा कि उनके बाल सफेद हो रहे हैं लेकिन यह एक गंभीर समस्या है क्योंकि अगर आपके बाल कम एज में ही सफेद हो जाएंगे तो आप बहुत जल्दी बूरे दिखने लगेंगे तो आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने वाली हूँ जिसको यूज करके आप भी अपने सफेद बालों को काला कर सकते हैं अब रेमिडी बताने से पहले सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि हमारे बाल सफेद होते क्यों हैं कम उम्र में सबसे पहले रीजन जो होता है वो जैनेटिक्स होता है मतलब अगर आपके घर में कोई जो बड़े लोग हैं जैसे पापा हैं मम्मी हैं या दादी बाबा हैं उन लोग अगर बाल सफेद कमरों में हुए तो वो आपके भी हो सकते हैं या आपके सरीज में विटमिन B12 की कमी है, थायरोड डिसॉर्डर हो सकता है, आप अगर स्ट्रस लेते हैं तो भी आपके बाल सफेद होते हैं, या आप स्मोकिंग करते हैं, पॉलुशन की वज़े से भी बाल सफेद होते हैं, या आपका जो खान पान होता है, वो गलत तरीके का होता है, या जैसे आप जंग फूट जादा खाते हैं, या आप हैल्दी लाइफ स्टैल नहीं जीते हैं, तो उसकी वज़े से भी आपका बाल सफेद हो जाते हैं, चलिए अब हम रेमेडी जान लेते हैं, इस रेमेडी को प्रिपेर करने के लिए आपको दो चीजे चाहि और एक क्या चाहिए, मेथी चाहिए, इन दोनों का यूज़ करके आप पने सफेद बालों को काला कर सकते हैं, अब इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको क्या करना है, मेथी के दानों को पीस कर उसका पाउडर बना लेना है, और डेली सुबह ओठकर गुड़ के साथ एक चमच मेथी पाउडर का सेवन करना है, यह कुछ ही दुनों में आपके सफेद बालों को काला करेगा, और जो नए सफेद बाल आ रहे होंगे, उनको भी रोकेगा, आज का वीडियो आपको कैसा लगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और नेक्स वीडियो जाते हैं, उसको भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और अगर आपको मेरा वीडियो आज का पसंद आया हो, तो प्लीज मेरे वीडियो को एक लाइक जरूर करना और अपने फ्रैंड फैमिली के साथ शेयर करना है, बाई बाई